नमस्कार, मैं हूं आपके साथ हर्षिता और आप देख रहे हैं DD समाचार। आइए शुरुआत करते हैं बुलेटिन की कुछ खास खबरों के साथ। लगातार तीन चार दिनों से बारिश होने से नदी नाले उफान पर हैं, जिसके चलते बेमेतरा मुख्यालय से लगभग 15 किलोमीटर दूर बैजलपुर पंचायत के आश्रित ग्राम बैजी का संपर्क टूटा। चार दिन हो गए हैं, एनिकट के ऊपर बारिश का पानी बढ़ते ही जा रहा है। गांवों में जाने के लिए एकमात्र एनिकट रास्ता है और यहाँ रहने वाले लोगों को किसी भी तरह शहर में जाना है तो दो से तीन किलोमीटर खेत के मेड़ पार करके तरफ से जाना होगा। वहीं बताया जा रहा है कि अगर इस तरह बारिश होते रही तो गांव से निकलने में बड़ी संकट का सामना करना पड़ेगा। पिछले साल की बात करें तो लगातार चौदह से पंद्रह दिन एनिकट के पानी उफान पर था, जिसके चलते गांव वाले बहुत परेशान थे और खाने पीने के सामान को टायर में लगे ट्यूब के माध्यम से भिजवाया गया था। वहीं एक दिन पहले तहसीलदार ने इस जगह का जायजा कर उच्च अधिकारी को जानकारी दी है और गांव वालों को फोन के माध्यम से सरपंच सहित सभी को आग्रह किया कि बढ़ते हुए पानी में किसी को यहां से जाने की जरूरत नहीं है। वहीं सरपंच ने बताया कि ग्रामीण लगातार पुल बनाने की मांग करते आ रहे हैं, लेकिन आज तक पुल नहीं बना, लेकिन आज तक उनकी मांग पूरी नहीं हो पाई। वर्तमान विधायक दीपेश साहू ने भी इस बारे में संपर्क किया गया, जिससे आश्वासन दिया गया कि बहुत जल्द यहां से जाने आने के लिए रास्ता सड़क का निर्माण किया जाएगा। ग्रामीण लंबे समय से बरसात के समय गांव में गिर जाते हैं और किसी तरह तबीयत बिगड़ने पर मजबूर हो जाते हैं और फिर कावड़ और फिर कावड़ का सहारा लेकर खेत के मेड़ से दो से तीन किलोमीटर फासला तय कर डॉक्टर के पास आ जाते हैं। वहीं सड़क से एनिकट के रास्ते दो सौ मीटर के गांव दो सौ मीटर में गांव है, पर बारिश के उफान के चलते गांव में तीन किलोमीटर खेत के मेड़ के रास्ते जाते हैं। वहीं बारिश में बहुत तकलीफ बढ़ जाती है।
नाम है भैया?
सुखदास पात्रे।
ये गांव में जैसे एनीकट में पानी भर गए, कैसे जाते आते गांव वाले मन?
एमे जब पानी भरथे ना, आए जाए के कोई सुविधा नहीं है।
हम्म, हम्म,
हर चीज बर परेशानी होथे और यही मेन रास्ता है, तेला बनना बहुत जरूरी है।
हम्म, हम्म, हम्म। जैसे गांव वाले मन के तबीयत खराब हो जाते तो का करते फिर?
तबीयत खराब होथे तब जाए कोई साधन नहीं है।
हम्म,
जब तक पानी खाली नहीं होही तब तक आ जाए कोई सुविधा नहीं है।
हम्म। तो गांव वाले मन बताते कि खेते खेत दो तीन किलोमीटर अ, चढ़ा के लेगथन करके।
है रास्ता, लेकिन बहुत तकलीफ हो रास्ता में।
हाँ। हम्म, हम्म,
जब तक वो लेगे के सुविधा नहीं है, आदमी चल नहीं सके।
हम्म। खेत के मेड़ से जाते मतलब।
दो ठन चार मेड़ से मेढ़ मेड़ जाल लगथे तो बोथे तो बोला चार आदमी रेंगना है, एक साथ रेंग नहीं पावा, गिरा तब लगथे तो ओकर से बोला बहुत तकलीफ होथे।
हम्म, हम्म। गिरत अपटत। हम्म,
उठा के लेके रास्ता है लेकिन नहीं के समान है वह, उनमें कोई सुविधा नहीं रेंगे के।
हम्म।
मेड़ है मेड़ हो, सड़क वड़क नहीं है।
लगातार बारिश के चलते अ, बैजी में लोग के आना जाना बंद हो गया और काफी तकलीफ के सामना करना पड़ा थे। का कहूँ?
ये मा का है बस्ती जेन है ना, एक बैजलपुर ग्राम पंचायत है, आश्रित गांव बैजी है। बाकी ऐसे जगह में ब- मतलब ये बस्ती है कि कहीं पे जाने के रास्ता नहीं है ना।
हम्म, हम्म।
रास्ता ना मिले के कारण एक अपन मतलब बेरला ब्लॉक दर्जेरा गांव में बिल्कुल छटे हुए जेन है, मतलब मुश्किल से 200 मीटर की दूरी है नाला के पार डरजेरा ये पार मतलब बैजी है। तो जब तक की व्यवस्था नहीं हो पाए तब तक के डरजेरा आज नहीं पाया। पुल के जहाँ डूबी सान आए दिन समस्या आज के नहीं मतलब हर साल है। और जब से मैं पंचायत में प्रतिनिधि बना हूँ आज पाँच साल से पूरा लगातार मैं हर साल मतलब विधायक जी से, मंत्री महोदय जी से अपना बात यहाँ रखा हूँ कि मतलब व्यवस्था हमें पुल निर्माण का एकदम आवश्यकता है, कभी भी कुछ भी घटना हो सकता है महोदय जी। और आप जो मतलब हमारे बैजलपुर पंचायत के आश्रित गाँव बैजी का मदद करने की मतलब कृपा करें ताकि
अगर लोग के तबीयत अभी खराब हो जाए तो फिर वहां से लाने के लिए कैसे करेंगे डॉक्टर हॉस्पिटल में?
कोई व्यवस्था नहीं है, मतलब उसको उठाकर सीधा ले जाने पड़ेगा। एक तो सावतपुर जाएंगे मतलब खेत से मतलब दो किलोमीटर, या फिर बैजी मतलब बैजलपुर जाएंगे तो ढाई किलोमीटर, बिना मतलब उठा कर ले जाने का व्यवस्था ऐसा कुछ भी नहीं है। या फिर इसलिए मैं उस दिन कलेक्टर, कलेक्टर भी साहब आए थे अगले साल और घूम घाम के गया। और यहाँ हम लोग नाव के लिए कई बार बोले मतलब नाव भेज दीजिए करके, तो सब्जी को हम लोग टायर जो मतलब ट्रक ट्रैक्टर का टायर होता है उसमें जो है थोड़ा बहुत जैसा भी है व्यवस्था, तो पूरा बस्ती का तो कोई आदमी व्यवस्था नहीं कर पाता है पूरे मतलब जनसंख्या के लिए, बाकी थोड़ा बहुत व्यवस्था के लिए हम लोग टायर को बांध कर भेजवाए थे गांव वाले अपना मतलब समझ लो कि रिक्स लेकर जान में खेल कर मतलब यहाँ मतलब सब्जी पहुंचाए थे।
अभी तो कितने दिन से ये बंद हो गया अभी?
ये अभी लगातार तीन दिन से मतलब ज़्यादा परेशानी बढ़ गया है इसका। और जब भी मतलब बारिश होता है, अभी तो ये शुरुआत है, बाकी अभी तो बारिश तीन महीना है, अब कभी भी बारिश हो सकता है। वो अगले साल दो हज़ार मतलब बीस से लेके मतलब इक्कीस से लेके इक्कीस बाईस तेईस ये लगातार चौदह दिन पंद्रह दिन डूबा रहता था। और चौदह पंद्रह दिन में इतना समस्या कि आदमी को ना तो मतलब लेटरिन बाथरूम जाने की व्यवस्था है, ना ही तो कहीं पानी पीने का व्यवस्था है, और चारों तरफ डूब जाता है तो मतलब लाइन का भी समस्या है, क्योंकि डूबा रहता है बस्ती तो लाइन भी नहीं रहता है। आए दिन समस्या का मतलब अब यहाँ सामना करने पड़ता है। अभी वर्तमान में हम लोग विधायक महोदय जी के पास गए तो विधायक जी आश्वासन दिए कि जितना जल्दी हो सके हम प्रयास करेंगे, इसका मतलब सर्वे उर्वे के लिए भेजते हैं और काम को आगे बढ़ाएंगे करके हमें आश्वासन दिया है अभी वर्तमान में।